नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मोबाल न्यूस चानल मेटो टेवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामेका बुलेटिन के शुरुआत करते हैं हेडलाइन से नरेंदर मोदे के मंत्री गिरिराद सिंख का विवादा स्पत बयान कहा हिंदू जैसा हिज़रा कोई कौम नहीं पहले भी अपने बयानों से रहे हैं विवाद में आजम ने बुलन शहर गैंग रेप में साजिश वाले बयान पर लिया यूटर्ण कहा आरोपियों को इस्लामिक सजा हो पहले बताया था विपक्षियों की राजमेतिक साजिस दो हफ़ते तक संसद नहीं आप आएंगे आप संसद भगवन पान लोग सभा अध्यक्ष ने जाज कमेटे को दिया और दो हफ़ते का वक्त वीडियों के जरीय संसद के कोपनिय स्रक्षा का किया था खुलासा दिल्ली के रोहिनी कोट में वकीलों ने पुलिस वालों को दोड़ा दोड़ा कर पीटा वकीलों ने किया हर्ताल आम लोगों के लिए बंद किया गया कोट और रियो जाएंगे भारतिय पहलवान नर्सिंग यादव युनाइटिड वर्ल्ड रेसलिंग ने दी मन्जूरी नादा से डॉपेंग प्रकरन से नर्सिंग को किया था परी भारतिय पहलवान नर्सिंग यादव के लिए खुश खबरी है युनाइटिड वर्ल्ड रेसलिंग ने उनके नाम को मन्जूरी दे दी है इस बात की जानकारी भारतिय अकुष्टी संग के अध्यक्ष ब्रिज भूशन सिंग ने दी है उन्होंने बताया कि वर्ल्ड रेसलिंग संग ने नर्सिंग यादव के नाम को मन्जूरी दे दी है गौर्तलब है कि राष्टे डोपिंग रोधी एजिंसी नादा ने पहलवान नर्सिंग यादव को सुमवार को डोपिंग प्रकरण से बरी कर दिया था लेकिन उनके रियो जाने को लेकर संशे इसलिए बरकरार था कि उन्हें युनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग से मन्जूरी नहीं मिली थी लेकिन अब ये बाधा भी दूर हो गई है अब नर्सिंग यादव रियो अलम्पिक जाने के लिए तयार है इस दोरान लोक सभासपी का समित्र महाजन ने मान को संसद ना आने की सलादी है भगबन मान के बनाए वीडियो की जाँच के लिए लोक सभा के नौ सदस्यों की जाँच समीटी गतित की गई थी इसके निर्शकर्ष के अधार पर मान के खिलाफ फैसला लिया जाना था लेकिन आवे इस नौ सदस्य पैनल को अपनी रिपोर्ट देने के लिए दो हफते का और समय दिया गया है हाला कि सुमित्रा महाजन ने ये भी कहा कि जब तक संसत किसी फैसले पर नहीं पहुँचाती है तब तक मान लोक सभा न आए भगवंत मान ने संसत परिसर का एक वीडियो रिकॉर्ड किया था और इसे अपने फेस्बुक पेज पर अपलोड किया था इस वीडियो में संसत भवन की बेखत गोपनिस रक्षा का खुला सकिया गया है बीजेपी नेता और नरेंजर मोधी सरकार के केंद्रिय राज्यमंत्री गिरिराज सिंग एक बार फिर विवादों में खिरते नजर आ रहे हैं हिंदू होता तो पाकिस्तान जिन्दाबाद का नारा लगाता पठना में एक एक डिला मार कर मार देते कुछ लड़के हैं जुनके पास सेंटिमेंट है अभी कुछ लोग जीवित है जुनके पास सेंटिमेंट है देश में केवल 20 प्रतिशत लोग है जुनके पास सेंटिमेंट है वो आगे कहते हैं कि अगले 20 सालों में हिंदूओं की और दुरगती होगी गेराज सिंग पहले भी धर्मांतरन लव जिहाद पाकिस्तानी स्कूल पर हमले जैन्यू और बीफ के मुद्धो पर विवादत बयान दे चुके हैं बुलन शहर गैंग रेप को समाजवादी पार्टी के खिलाफ साज़िश बताने वाले ने ता आजम खान अब अपने ही बयान से पलट गए हैं आजम ने कहा कि उन्हें नहीं मालूम कि उनके किस बयान से प्यूर्ट परिवार को दुख हुआ लेकिन वो चाते हैं कि इस मामले मारोपियों को इसलामिक सजा हो आजम ने ये भी कहा कि वे चाते हैं कि ऐसा हादसा फिर ना हो इसके लिए हर जरूरी इंतजाम भी के जाएंगे आजम ने साफ कहा कि उन्होंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया जिस पर ऐसा रियाक्शन दिया जा रहा है आजम ने कहा कि बुलन शहर में जो हुआ है उसके जितनी निंदा की जाए कम है लेकिन ये बात सच है कि एक ही समय में एक ही तरह के कई अपराद हो रहे हैं आजम ने कहा कि उन्होंने राजनितिक साजिश शब्द का इस्तमाल नहीं किया था रोहिनी कोट में पुलिस और वकीलों के बीच आपस में लड़ाई हो गई वकीलों ने पुलिस कर्मियों को दोड़ाक कर पीटा है इसके अलावा वकीलों ने इसी मामले पर हर्ताल शुरू कर दिया है आम लोगों का प्रवेश बंद कर दिया गया है दरसल एक वकील सुभा अपने परिवार के साथ अदालत पहुचा था वे लॉक अप की तरफ से प्रवेश करने लगा इस बाद का कमांडों ने एतराज किया और उससे धक्का दे दिया इसके बाद वकील की कमांडों से हाता पाई हो गई बाद में सभी वकीलों ने कमांडों को पीटा वहीं वकील मौके पर दिख रहे पुलिस वालों से भी हाता पाई करते दिख रहे हैं बताया जा रहा है कि ACP के साथ भी वत्सलूकी हुई है। राजसभा में बुधवार को यूपी की बदतर होती जा रही कानून विवस्था को लेकर हंगामा हुआ। कारवाई के दौरान उत्र प्रदेश में हो रहे गैंग रेप का मामला भी उठा। सांसदों ने सदन में इस विश्य पर चर्चा की मांग की। बीजेपी नेता मुक्तार अबास नकवी ने भी इस मांग का समर्थन किया। नकवी ने कहा कि महिलाओं के खिलाफ को रहे अपराधों पर राजनीती नहीं की जानी चाहिए। नकवी बोले कि अगर सदन चाहता है तो इस मुद्धे पर बहस हो तो हम इसके लिए तयार है। वही बीस्पी सुप्रीम मायवती ने यूपी में बढ़ते क्राइम ग्राफ को लेकर केंद सरकार को घेरा। माया ने कहा कि हान ही में हुए उत्तर प्रदेश में महिनाओं के खिलाफ अपराधों को के लेकर केंद सरकार ने चुप्पी क्यों साधी हुई है। क्या केंद सरकार ने समाजवादी पार्टी के साथ साथ गाठ की हुई है। गुजरात की सीएम आनन्दी बेन पतिल का इस्तिफ़ा बुदवार को बीजेपी संसदिय बोर्ट की बैठक में मनजूर कर लिया गया। केंदर मंतरी एम वेंग के नाइडू ने इसके बारे में जौनकारी दी। बैठक खतम होने के बार नाइडू ने बताया कि आनन्दी बेन जी आज राजभवन जाएंगी और अपना इस्तिफ़ा राजपाल को सौब देंगी। बीजेपी अध्यक्ष अमित शां के सीएम बनाए जाने के सवाल पर उन्होंने कहा कि ऐसा सवाल ही नहीं है। पार्टी चाती है कि वे राश्ट्री राजणीती में नितित्व करें। नए सीएम के सवाल पर उन्होंने कहा कि नितिन गटकरी और सरूज पांट्या को पर्यावे शक नियुक्त किया गया है। वे दोनों गुजरात जाएंगे और विधायकों के साथ बैठक करेंगे। उसके बाद ही नए सीएम के नाम पर फैसला होगा। गौरतलब है कि आनंदी बैन ने अपनी उम्र का हवाला देते हुए फेस्बुक पर इस्तिफे की घोशना की थी। पिये मोधी और बीजेपी अध्या अक्षामित शा का गड़ माने जाने वाले गुजरात में आपार्टी अपनी पकड़ खोती जा रही है। कि उना की घटना के बाद दलितों ने बीजेपी से दूरी बना ली है। पार्टीदार आरक्षन और दलित आंदोलन की वज़ा से पार्टी की छवी को इतना नुकसान पहुँचा है कि 2017 के चुनावों में बीजेपी का 18 सीतों पर भारी अंतर से चुनाव हन अतै है। हलकि RSS ने ऐसे किसी भी सर्वे की बाद से इंकार किया है और कहा है कि बीजेपी खुद ऐसे सर्वे करवा सकती है। राजस्तान हाई कोट द्वारा बॉलिवूड अक्ट सल्मान खान को 1998 में जोधपुर में चुइंकारा के श्रिकार समबंदी दो मामनों में बरी करने के फैसले को प्रदेश सरकार सुप्रीम कोट में चुनावती देगी। राजस्तान के संसिद्य कारे एवंग विधी मंतरी राजेंद्र राठों ने मुख्य मंतरी की अध्यक्षता में हुई मंतरी मंदल की बैठक के बाद समधाता उसे बातशीत के दोरान एक सवाल के जवाब में कहा कि सरकार सल्मान खान के मामली में गुण अवगुण पर मामलों में सजा के खिलाफ सल्मान की याचिका को स्विकार कर उन्हें दोनों मामलों में बरी कर दिया था कॉंकन में भारी बारिश की वज़ा से आई बार के चलते राएगड जिले में मुंबाई गोवा हाईवे पर एक पुल तूट गया इस हादसे में कुछ गारियां बहने की वज़ा से 22 लोगों के बह जाने का अंदेशा है पुल तूटने के बाद NDRF राखत और बच्चाव के काम में जुटा है NDRF की प्रात्मिक तफसे हुए लोगों को सरक्षृत निकालने की है आपको बता दे कि ये पुल बिटिश काल में बना था दरसल इस जगा पर आस पास दो पुल है जो पुल तूटा है उसका इस्तमाल गोवा से मुंबई के ट्राफिक के लिए किया जाता है दूसरे पुल का इस्तमाल मुंबई से गोवा जाने के लिए होता है हादसे के बारे में सीएम देविंद्रुफर नविस को जानकारी दे दी गई थी जिसके बाद से ही सीएम पूरे हालात पर नजर बनाए हुए है हाईवे पर पुल वेहने के बाद NDRF राहत और बचाव के काम में जुटा है खबरों के सफर में फिलहाल उतना है देश दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बने रही है मेट्रो टीवी के साथ नमस्कार